हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं ज्योति आपका study with jk चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम लोग करने वाले हैं Class 2nd की पोयम oont chala. इसकी हम एक वीडियो पहले डाल चुके हैं, आज हम इसके प्रश्न उत्तर की वीडियो बना रहे हैं, आप इसको देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इसको। पहला इसमें जो प्रश्न है वो है झटपट कविता पढ़ कर मजा लो। इसको जल्दी जल्दी से पढ़ना है और देखिए आपकी भी जीभ लड़खड़ा जाएगी। तो जल्दी से पढ़ेंगे। कुछ ऊंच ऊँटा, कुछ ऊँट ऊंचा, कुछ पूंछ ऊंची, कुछ ऊंचे ऊँट की पीठ ऊंची। तो आप भी ऐसे पढ़िए, देखिए जीभ लड़खड़ा जाएगी, है ना। और कभी-कभी कुछ बच्चे तो बड़े ईजिली पढ़ लेते हैं, चाहे वो जैसे जैसे भी करने वाली हो। जैसे एक ऐसे ही बोलते हैं, खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियाँ, खिड़कियों के खड़कने से खड़क खड़कता है खड़क सिंह, ऐसे भी होता है। तो कई ऐसे जो होते हैं ना, इस तरह की कविताएं होती हैं जो आपको एकदम से बोलनी होती हैं और उसमें जीभ लड़खड़ा जाती है। एक और बता देती हूँ आपको, चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांद के चम्मच में चंदनी रात में चटनी चटाई। तो अब देखिए, अब जो ऊँट oont chala वाली पोयम है, तो ये इसमें आपको बताना है कि ये कविता आपको कैसी लगी। तो ये कविता हमें बहुत अच्छी लगी। इस कविता का नाम क्या होना चाहिए? तो इसका नाम आपको अपने मन से लिखना है। तो वैसे हम इसका नाम ऊंचा ऊँट भी दे सकते हैं। अगला हेडिंग है जो है वो है रेगिस्तान। ऊँट रेगिस्तान में ज़्यादा मिलते हैं। नीचे दो चित्र बने हैं, सही जगह पर ऊँट का चित्र बनाओ। तो देखिए रेगिस्तान में क्या होता है, रेत होती है ना, तो यहाँ पर जो है आपको ऊँट का चित्र बना देना है यहाँ पर। और रोड पर, ऐसे रोड पर चलते चलते वैसे लोग ले आते हैं, लेकिन यहाँ पर वो अच्छे से नहीं चल पाते जितना आसानी से रेत पर चलते हैं। इसीलिए ऊँट को रेगिस्तान का जहाज भी कहते हैं। आगे देखेंगे, बालू या रेत कहाँ पर मिलती है? तो बालू या रेत जो होती है समुद्र किनारे या फिर रेगिस्तान में प्राप्त होती है। इसके अलावा बड़ी-बड़ी नदियों में भी रेत मिलती है। अगला प्रश्न है कितना, क्या कितना। अब इसको देखेंगे, हिलता डुलता oont chala, इतना ऊंचा oont chala. अब बताओ ऊंट कितना ऊंचा? तुम्हारी कक्षा की दीवार जितना, हाथी जितना, बिजली के खंभे जितना। तो जो ऊंट होता है वो होता है हमारी कक्षा की दीवार जितना। अगला देखेंगे, हाथी कितना मोटा? तुम्हारी माँ के संदूक जितना, ऊंट जितना, पहाड़ जितना, किसके बराबर? तो जो हाथी होता है वो होता है माँ के संदूक जितना मोटा। अगला है चींटी कितनी छोटी? चीनी के दाने जितनी, चावल के दाने जितनी, इलायची के दाने जितनी, या फिर किसके जितनी होती है? बताइए जल्दी से। जो चींटी होती है वो होती है चावल के दाने जितनी।
अगला प्रश्न देखेंगे इसमें। अगला है कुछ ऊंचा कुछ नीचा, कुछ ऊंचा कुछ नीचा। तो आगे देखेंगे ऊंट से ऊंची चीज़ों के नाम पर गोला लगाओ। तो जो ऊंच से ऊंट से ऊंची चीज़ें होती हैं वो क्या होती हैं? बिजली का खंबा, आम का पेड़, और क्या ऊंचा होता है? और होता है हाथी। और हमारी कक्षा की छत भी ऊंची हो सकती है, लेकिन ये तो देखने पर पता लगेगा कि वो आपकी कक्षा की जो छत है वो ऊंट से ऊंची है या नीची है, ये तो आपको खुद से बताना है। आगे देखेंगे ऊंट के नीचे से क्या-क्या निकल सकता है। तो ऊंट के नीचे से एक छोटा बच्चा निकल सकता है, एक बछिया निकल सकती है, एक भेड़ निकल सकती है, बकरी, कुत्ता या फिर सभी छोटी-छोटी चीज़ें निकल सकती हैं। बड़े लोग भी इसमें नीचे से होकर के तो वो भी निकल सकते हैं, अगर झुक के निकलेंगे तो। सफ़र का सामान, ऊंची गर्दन ऊंची पीठ, पीठ उठाए oont chala. बताओ ये सब क्या उठाकर चलेंगे? तो हाथी क्या उठाकर चलेगा? हाथी लकड़ी, सवारी, सामान उठाकर चलेगा। टीचर जी किताब, कापियाँ, पेन या पर्स। और कुछ बच्चे तो बोलते हैं टीचर जी बेंत उठाकर भी चलती हैं, तो बेंत तो नहीं चलती है ना। आगे देखेंगे पिताजी बैग, और आपको भी उठाकर चलते हैं ना, सामान, शेर, शिकार, शावक, और दादाजी छड़ी, पोते पोतियों को और सामान को। अलग अलग घर। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हें बोलकर देखो। अब मिलते जुलते शब्दों को सही खानों में लिखो। यहाँ पर क्या क्या शब्द दिए हैं? जूट, सूट, भला, धस, हस, तब, कब, गला, आलू, चालू। तो अब देखेंगे ऊंट से मिलता है जूट, सूट, और बालू से आलू, चालू, और फस से धस और हस, चला से भला और गला, जब से कब, तब। अगला देखेंगे ऐसे ही और शब्द सोच कर लिखो। तो हम बना सकते हैं आग, साग, राग, दाम, राम, आम, नग, जग, लग या फिर ठग, है ना। तो ऐसे ही आगे देखेंगे अक्षर की बात। कविता में ब से शुरू होने वाले शब्द कौन-कौन से हैं, उनके नीचे रेखा खींचो। तुम्हारा नाम किस अक्षर से शुरू होता है, उस अक्षर से चार शब्द लिखो। तो कविता में जो ब से शुरू होते हैं वो हम ऊपर फटाफट से देख के बताते हैं आपको कि कौन-कौन से जो शब्द हैं वो ब से शुरू होते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इसको। यहाँ सबसे पहले देखेंगे ब से कौन सा शब्द शुरू हो रहा है। तो यहाँ देखेंगे ये है बालू।
क्या है? बालू और है बोझ। और ये तो हो गया है बालू और बोझ। बालू बालू ये तो बहुत ही हैं, ये तो सेम हो गए। आगे कौन सा है? बैठेगा। अगला वर्ड है बैठेगा और बता सकेगा कौन भला। ये जो बता है बैठेगा, ये वर्ड क्या है? बौ से शुरू होते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे अब। अगला प्रश्न में क्या कहा गया है? अगले प्रश्न में, अगले प्रश्न में कहा गया है कि तुम्हारा नाम किस अक्षर से शुरू होता है, उस अक्षर से चार शब्द और लिखो। तो जो हमारा नाम है वो शुरू होता है, जैसे मेरा नाम ऐसे लिख सकते हैं, मेरा नाम सुनीता है। सुनी, सुनीता से सौ से और कौन कौन से शब्द शुरू हो सकते हैं? सरोज, सरगम, सरिता, सुमेर। तो ऐसे ही जैसे कि मेरा नाम ज्योति है तो जौ से क्या क्या हो सकता है? जग हो सकता है, जगमग हो सकता है, जंजीर हो सकता है या फिर जीरा भी हो सकता है। तो ऐसे ही आपको भी लिखना है कि आपके नाम का पहला अक्षर क्या है और उस शब्द से चार, उस अक्षर से चार और शब्द लिखने हैं। अगला है बोझा। बालू है तो होने दो, बोझ ऊँट को ढोने दो। बहुत से जानवरों को बोझा ढोने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्या तुम्हें लगता है यह ठीक है और क्यों? जानवरों से बोझा ढोने का काम जो करवाना है वो ठीक नहीं लगता। मनुष्य कभी यह सोचता है कि उसके कारण जानवरों को कितनी परेशानी उठानी पड़ती है। हमें चाहिए कि जानवरों से इस प्रकार के काम न करवाएं, उन्हें भी हमारी तरह जीने के अधिकार दिए जाएं। तुम्हारे आसपास कौन-कौन से जानवर जो हैं वो बोझ उठाते हैं? हमारे आसपास गायें, भैंस, गधा, खच्चर, घोड़ा, भैंसा इत्यादि बोझ उठाते हैं। अब कविता को आगे बढ़ाओ। यह कविता आपको खुद से आगे बढ़ानी चाहिए। चलो फिर भी हम इसको अपने तरीके से बनाते हैं। देखो, अक्की बक्की करे तरक्की, इक्की दुक्की बने पड़क्की, देखो नाक पे बैठी मक्खी, करे हमेशा अच्छे काम, नहीं तो जेल में पीसेंगे चक्की, अक्की बक्की करें तरक्की। तो चलिए आगे देखेंगे कितने ऊंट। इस कविता में कितनी बार ऊंट शब्द आया है, बिना देखे बताओ। इस कविता में ऊंट शब्द तेरह बार आया है। आप इसको दोबारा से फिर भी कर कर देखेंगे। अगला है, नीचे चित्र में कितने ऊंट छिपे हैं, ध्यान से देखकर बताओ। तो ये आपको आराम से इसकी गिनती करनी है और फिर बताना है कि इस चित्र में कितने ऊंट छिपे हैं।
ठीक है, आपको वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching. जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.